ओम नमाशिवाए मगा नक्षद्र के नक्षद्र स्वामी केतु हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, धनी, आग्याकारी, स्वाभिमानी और सुख संपत्ती से युक्त होते हैं ऐसे जातक अस्पस्टवादी, साहसी, भावुक, मगर सिग्र ही क्रोधित होने वाले हर कारे अतिशिग्र करने के ल इस्थिती वाले और इनकी उन्नती में उतार चड़ाव लगा रहता है। यदि सहयोगी लगन रहा केतु और सूरी की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे। चंद्रमा आज पूरे दिन सिंग राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी सूरी देव ह मेश राशी वाले जात्कों के मन में चल रहें अंतरगंद, मानसिक उथल पूथल और भ्रमात्म की स्थिती से राहत मिलेगी। आपकी कोशिश और आत्मिश्वास से रचनात्म प्रयास सार्थक होंगे। तार्किक शमता बढ़ेगी और प्रही कारी वजनाओं का विश्ता होगा। साजेदारी सफल रहेगी, अतिरिक्त धन की आवस्ष्टा महसूस होगी, आर्थिक लाव सामान रहेगा, सरकारी सहयोग और पारिवारी क्वेरणा बनी रहेगी, अच्छे कामों में पूजी निवेस और बच्चों के भविस्व पर खर्च की संभावना भी बनती ह कुछ मामलों में आलस या अवरोध की स्थिती संभावित है, विद्यार्थी उर्जावान महसूस करेंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा चंद्रमा ब्रिश रासी से चौथे भाव में चल रहे हैं, आपकी सक्रियता और कारे चमता ब्यावसाईक उद्देश के साथ ही घर ग्रिहस्ती के रचनात्मक कारियों के प्रती भी केंदित रहेगी थोड़ी बहुत रुकावटों के बावजूद भी आप अपने लक्ष को हासिल कर लेंगे मौधिक चमता और प्रबल देड़िच्छा सकती आपके हर काम को आसान और सुविधाजनक रूप में बदल देंगे नई कारियोजनाओं का प्रस्ताव मिल सकता है दिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा संतान संबंधी चिंता दूर होगी मांगली कारेकरम के लिए समय अनकूल रहेगा और स्वास संबंधी आवसरक सावधानी बनाए रखे मिथुन डासी वाले जातकों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धों का भावनात्मक लगाव बढ़ेगा सामाजी प्रतिष्ठा में बिद्धी होगी ब्यावसाइक पक्षी की अनुकूलता बनी रहेगी सासन सत्ताव अधिकारियों का सहीयों जाजी रहेगा आपके प्रभाव और आत्मिस्वास से आर्थिक निवेश की कई लावकारी योजनाएं सामने आएंगी पारिवारिक प्रेरणा और पत्नी की सलाह लावदायक सिद्धों की स्वास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए सिक्षा प्रत योगिता में सफलता संभावित है संतान संबंधी सुख समाचार मिल सकता है और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा करक राशी के जातक मानसिक रूप से खुश और उत्साहित महसूस करेंगे नकारात्मक विचार और भ्रमात्मक इस्थिती खत्म होगी आर्थिक लाव के कई आउसर मिलते जाएंगे सामाजिक दाई तो बढ़ेगा और सम्मानित किये जाएंगे चंद्रमा का केतु के नक्षद्र में होना और उस पर मंगल की द्रिष्टी आर्थिक उन्नती और नई कार्योजनाओं के विस्तार में सहयक होगा संतान संबंधी चिंता संभावित है मगर आर्थिक पक्ष अनकूल रहेगा सिक्षा प्रत योगिता के छेत में सफलता मिलेगी साजेदारी के कामों में सावधानी अपयक्षित है सत्रुपक्ष हावी रहेगा मगर पारिवारिक सुख संतुष्टी महसूस करेंगे और वाहन सावधानी से चलाएं सिंग राशी के जातक मानसिक रूप से उर्जावान महसूस करेंगे और रचनादमक प्रिया सीलता बनी रहेगी मगर स्वास संबंदी सावधानिया रखनी चाहिए खास्त और से पेट संबंदी मामलों में दिक्कत हो सकती है ब्यासाईक अनकूलता आर्थिक लाव के लिए प्रेरित करेंगी और नए लग्ष निर्धारित होंगे संबंदीत मामलों में अचानक यात्रा का योग बनता है आर्थिक निवेश के लिए समय अनकूल है परिवार में आनंद और खुशी का महाल बना रहेगा नीजी संबंद प्रगाड होंगे वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा घरेलू संसाधनों में व्रिद्धी होगी और सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी मगर प्रयास जारी रखे कन्या राशी के राशी स्वामी बुद्धी ग्यारहमे भाव में राहू के साथ सूरी से अस्थ है और चंद्रमा बाढ़हमे भाव में चल रहे है अतियात्मिश्वास महसूस होगा और बात बात पर तर्क करने की प्रवरित्ती बढ़ी रहेगी मगर ब्यावसाइक मामलों में सुधार का दोर जारी रहेगा भविस्में अपने कारे छेत्र में सफल रहेंगे सकारात्मक प्रयाश से प्रोननती के अवसर मिलेंगे मित्रों वह सहयोगीयों से अनुकूलता बनी रहेगी आथिक पक्ष मजबूत रहेगा धर्म कर्म और मित्रों पर खर्ट संभावित है संताल संबंधी चिन्ता अभी बनी रहेगी सिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें और स्वास संबंधी सावधानी बनाए रखें साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं तुला राशी के जातकों के रुके हुए काम संपन्ध होंगे धार्मिक भावना में बिद्धी होगी मगर मन का अंतरदंद आपके कारेच्षेत्र और उर्जास्तर को प्रभावित करता रहेगा चंद्रमा केदू के नक्षत्र में चल रहे हैं अच्छे काम में बित्तिय निवेश के लिए सहयोग मिलता जाएगा मगर ब्यावसाईक और यम्मित्ताएं भी संभावित हैं इसका आपको ध्यान रखना चाहिए आर्थिक लेंदेन वह महत्वों काविजातों को ध्यान से पढ़कर उसका निव्टारा करना चाहिए संतान संबंधी अनुकूलता बनी रहेगी अध्यन ध्यापन में आज का दिन सफलता दायर सिद्ध होगा प्रयास जारी रखें ब्रिश्चिक राश्य वाले जात्कों के मन का अंतरदंद कम होगा और नकरात्मक विचारों में कमी आएगी और जा अस्तर में ब्रिधियोगी और कारे छेत्र के विकास और उत्थान की मानसिखता बनी रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और अधिकारीयों का सहयोग मिलता रहेगा नवीन कारी वजनाव और साजेदारी के लिए समाय अनुकूल है अपनी क्रिया सीलता को हर हाल में बनाई रखें सिख्षा प्रत योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी आठिक वक्ष सामानी रहेगा पारिवारिक दाईत्र के प्रती चिंता बढ़ेगी नीजी मामलों में बाधा या रुकावट संभावित है वैवाहिक मामलों के लिए आज का समय अनुपूल रहेगा धनू राशी वाले जात्कों के लिए आठिक पक्ष मजबूत होगा ब्यावसाइक संसाधनों में ब्रिध्धी होगी रुके हुए सरकारी काम संपन होंगे और लाव की इस्थिती बनी रहेगी बौधिक छमता का विकास होगा और पारिवारिक पेरना लाव जायक रहेगी नए प्रस्ताव सामने आएंगे साज्य दारी सफल रहेगी मगर स्वास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए और विवादों के निप्टाने का योग बनता है सिक्षा प्रत योगिता में सफलता मिलेगी और संतान संबंधी मामलों में सहयोग मिलता रहेगा धार्मिक भावना में गृद्धी होगी और देव दर्शन के योग बनते हैं मकर राशिके जातकों की सक्रियता बनी रहेगी और कारी और जिनावों में सफलता हासिल होगी, आर्थिक लाव सामाने रहेगा, लोग प्रियता बढ़ेगी और प्रसंसा के पात्र बनेंगे, सासन सत्ता और अरिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, उन्नती का दोर जारी है, कारे छेत से संबंधित यात्रा, संभावित है, अपने स्वास्त पर आवर्शक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं, कुम्ब रासिके जात्कों के लिए आज की सुरवाद रिढ़ आत्मिस्वास और सकारात्मक मानसिक प्रभाव से होगी, रचनात्मक प्रयासों में व्रिद्धी होगी, नई कार यो आशन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, अध्यन अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है, और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मीन राशी वाले जात्कों की दिनचर्या सामान रहेगी, चंद्रमा के छठवे और केतु के नक्षत्र में होने से मानसिक जगरता, नकारात्मक विचारों का पैदा होना और कारिच छेत्र में लापरवाही की प्रवरित्ती बनी रहेगी, आत्मिश्वास और सक्रियता प्र आशीलता के अनुसार बना रहेगा, विभागी अधिकारियों से सहयोग वाधान लाव मिल सकता है, अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें, साथ ही स्वास सम्बंदी विशे सावधानी बनाए रखें, आज के लिए वस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाश्वाय अध्यान अध्यान लाव में ए।